Hello friends, my name is Abhay Kumar. दोस्तों, आज हमारे बीच में एक बहुत ही खास मेहमान आज आए हैं अपनी बात रखने के लिए। आपको पता है कि दस दिसंबर के रोज पूरी दुनिया में जहां पर भी लोकतंत्र है, जहां पर भी जमहूरियत है, वहां पे उस दस दिसंबर को ने उसको Human Rights Day यानी मानवाधिकार दिवस के तौर पे मनाया जाता है। इसको हम उर्दू में कहते हैं कि इंसानी हुकूक का ये दिन है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि नाइनटीन फोर्टी एट में यूएन जो है, उसकी जनरल असेंबली जो है, उसने एक डॉक्यूमेंट्स को एडॉप्ट किया और वहां पे कहा गया कि इंसान जो है, चाहे उसका रंग कुछ और हो, चाहे उसका मजहब कुछ और हो, चाहे जात बिरादरी में वो कहीं पर भी हो, या फिर वो मर्द हो या औरत हो, चाहे उसकी नेशनैलिटी कुछ भी हो, चाहे वो किसी मुल्क या कौम का हो, सबको बराबर के हुकूक मिले हुए हैं। लेकिन हमारा मुल्क जो प्यारा हिंदुस्तान है, इसमें आप देख रहे हैं कि गुज़श्ता छह या सात या आठ सालों में जो इंसानी हुकूक के की जो पामाली है, जो मानवाधिकार जो है, उस पे एक के बाद एक हमला किया जा रहा है। जहां तक अखबार और मीडिया में है, ज्यादातर खबरें जो हैं वो ये आती हैं कि इसमें मुसलमान संप्रदाय के ऊपर ये हमला हो रहा है। यह बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन इसके साथ साथ हमारे जो मजदूर भाई हैं, जो किसान भाई हैं, उन पे भी हमला है, जो अन्य पिछड़ी जातियां हैं उसके ऊपर भी हमला है, Dalit और आदिवासी समाज के ऊपर भी हमला है, और जो दीगर रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं जैसे क्रिश्चियन कम्युनिटी है, जो ईसाई हैं भारत के, उनके ऊपर भी हमला है। और दोस्तों, इस देश में ईसाई बहुत हजारों साल से यहाँ पे रह रहे हैं, अंग्रेजों के आने से पहले भी उनकी यहाँ पे तारीख है। तो उन समुदाय के बारे में क्या हो रहा है ये भी जानना बहुत जरूरी है। और हमारे बीच में डॉक्टर John_Dayal साहब तशरीफ लाए हैं। John_Dayal साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। ये बहुत सालों से, कई दहाइयों से एक जाने माने पत्रकार, सहाफी, जर्नलिस्ट हैं। इसके अलावा ये बहुत सारी किताबों के राइटर्स हैं, मुसन्निफ हैं और ये ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। अगर हिंदुस्तान में चंद उन लोगों के का नाम लिया जाएगा जो हमेशा महकूम तबकात और वंचित तबकात के अधिकारों के लिए लड़े हुए हैं, उनमें डॉक्टर John_Dayal का नाम आएगा। और John_Dayal मजहब की जो दूरियां हैं उसको खत्म करने की कोशिश करते हैं और नागरिकता, सिटीजनशिप के आधार पर भारत में सबको बराबर के हुकूक मिले, इसके लिए वो काम करते हैं। तो बहुत बिजी शेड्यूल है John_Dayal साहब का, लेकिन कल मैंने उनसे गुजारिश की थी कि भारत में जो Human Rights का जो मामला है इस पे बात करना बहुत ही जरूरी है। इन्होंने मेरे जैसे एक छोटे से रिसर्च स्कॉलर या छोटे से जर्नलिस्ट से बात करने के लिए इन्होंने अपनी रजामंदी जाहिर की और इसलिए मैं आप लोगों की तरफ से और अपनी तरफ से इनका इस्तकबाल करता हूं सर, अभिनंदन करता हूं। सर John_Dayal साहब, पहला सवाल ये है कि जब वंचित तबका और ह्यूमन राइट्स की बात की जाती है तो क्या आपके दिल में कैसी कैसी तस्वीरें आती हैं, आप जरा हमारे दोस्तों को बताइए। जी।
नहीं, पहले तो आप सब लोगों को नमस्कार तस्लीम, क्योंकि आज के ज़माने में बात करने का मौका मिल जाए सबसे बड़ी गनीमत तो वो है। चुप्पी साधी गई है सब जगह, आदमी के जुबां काट ली गई है, आदमी के होठ सीधे गए हैं, अखबार खरीद ले गए हैं, टेलीविज़न गुलाम है, सोशल मीडिया पर अंकुश है। तो यहाँ पर छोटी छोटी मौके जो मिलते हैं बोलने के, अपनी बात रखने के, सवालों के जवाब देने के, उन दोस्तों तक जाने के लिए जिनको गुमराह करने के लिए बड़े बड़े लोग तैयार हैं, मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ा एक तोहफा है और मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने इस महफिल में मेरे को बुलाया कुछ बात करने के लिए। दस तारीख की आपने अच्छी बात बताई, Human Rights Day था, इंसान के हकूक, जिन हकूकों के साथ वो इस ज़मीन पे पैदा होता है। एक तरीके से मैं जब ये हकूक दुनिया ने कबूल किए उस तारीख के बहुत पहले की पैदाइश हूँ, मगर मैं हकूकों से ज़्यादा बुजुर्ग नहीं हूँ। ना ये देश ना ये ज़मीन हकूकों से बड़ी है, क्योंकि जब से इंसान है उसके हकूक हैं, ज़िंदगी के, खाने के, हवा, रोशनी, सांस लेने के, इज्जत के। और इज्जत जैसे हिंदुस्तान में कहा जाता है बहुत बड़ी चीज़ है। इज्जत सड़क पे सोना बिना कपड़ों के, गरीबी में, ठंड में, बिना नौकरी के सड़क पर निकलना, भूखे पेट बीवी बच्चे बोरी बिस्तरा बांध के एक तरफ जा रहे हैं, लाशों के ढेर, ये जिंदगी और मौत में आदमी के, औरत के, इंसान के हकूक़ का जो हनन हो रहा है, उसके सामने देखते हुए किसी जमात की तौहीन हो रही हो, किसी जमात के हकूक़ छिन रहे हो, किसी जमात के जवान जेलों में भरे जा रहे हो, एक तरीके से देखा जाए तो कम पड़ जाता है, छोटा पड़ जाता है, क्योंकि तादाद इनकी बहुत कम हो जाती है उस बड़ी तादाद में जिसके हकूक़ कुचले गए हैं। मगर क्योंकि वो हकूक़ जो कुचले गए हैं, गरीबी से, लॉकडाउन से, लॉकआउट से, किसानों की मजबूरी से, वो एक तरीके से सबों को बराबर की हाँक रहे हैं, सिर्फ गरीबी को एक बराबरी देखकर। उसमें हिंदुस्तान, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, बुद्धिस्ट नहीं दिखा जा रहा है। मगर जब माहौल में किसी की उस चीज को जो उसके पैदा होने के बाद उसके पास आई है, जिसका उससे कोई पैदा होने में उसने मांगी नहीं थी कि मैं बनना मांगता हूं मुसलमान या ईसाई या दलित या आदिवासी, ट्राइबल, जब उसको देखकर उसको चिन्हबद्ध करके उससे उसके ऊपर छीना जाता है, उसको शोषित किया जाता है, उसको पकड़ा जाता है, उसके ऊपर गले में फंदा लगाया जाता है, लीश लगाई जाती है, तब उसके ऊपर एक और कड़ी आ जाती है, एक और सतह बन जाती है जिसके ऊपर हम कह सकते हैं कि ये जो हो रहा है ये किस कुड़मक्स की दिमाग की इजाद है, ये इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, क्या राजनीति, क्या पॉलिटिक्स हो सकता है इसके पीछे, किसका इससे फायदा हो रहा है, क्यों किसी को कोई कुचलना मांगता है। ये जब ये सवाल आने लगते हैं तब ह्यूमन राइट्स की जो एक डायमेंशन आ जाती है उसको हमको सोचना पड़ेगा, क्योंकि जब हम उसको सोचेंगे तब उसको हमारे को उससे लड़ने की कुव्वत आएगी, आवाज देने की कुव्वत आएगी कि ये सिर्फ मेरे ऊपर नहीं है, ये आज शायद मेरे ऊपर हो, कल आपके ऊपर हो। और उस जो माहौल बनता है उसके अंदर मैं सोचने की कोशिश करता हूँ। और उसी के माहौल के अंदर दस दिसंबर हो या छह दिसंबर हो या तीस जनवरी हो, अभी आने वाली है अगले महीने, तीस जनवरी को जानते हैं आप क्या हुआ था ना, गांधी महात्मा की गोली मार के हत्या की गई थी। ये सबों के ऊपर जो कड़ी है, जो जोड़ जो जोड़ती जाती है, उसको फिर सोचने की एक कुव्वत मिलती है, एक नजरिया मिलता है, एक नया चश्मा, एक नई बीनाई मिलती है, आप कह सकते हैं।
सर, ये साल दो हज़ार बीस जो है उसमें ह्यूमन राइट्स को लेकर भारत की बड़ी बदनामी हुई और यहाँ तक कि जो पार्लियामेंट है यूरोपियन यूनियन का, उन्होंने भी खत लिखा, नौजवानों को यूनिवर्सिटी से उठाया गया, उनके ऊपर बहुत तरह के बहुत काले कानून लगाए गए, किसान और मजदूरों को उनको उनके हुकूक नहीं मिल रहे हैं। लॉकडाउन में क्या हुआ मजदूरों के साथ वो आप देख रहे हैं। कलीसा पे जो हमला है, जो चर्च पे जो हमला है वो बंद नहीं हुआ है। मुसलमानों के अंदर में किस तरह से लव जिहाद के ऊपर पूरा का पूरा ये इस तरह का एक यलगार है, एक तरह का पूरा का पूरा हमला है। तो आप जैसे लोग जो सोसाइटीज में एक बहुत लिबरल वॉइस हुआ करते थे, जो कि डेमोक्रेसी, जो लोग इक्वालिटीज की बात करते रहे, वो लोग कहाँ हैं? वो लोग क्यों नहीं इसका मुकाबला कर पा रहे हैं?
दो हज़ार बीस दो हज़ार उन्नीस से सिर्फ एक चीज में फर्क है। ये जो सताव बढ़ रहा है सब तबकों के ऊपर, दो हज़ार तेरह से बढ़ रहा, जब मोदी साहब इलेक्शन के कैंपेन में चालू हुए थे। अमित शाह और मोदी शाह ने जहर फैलाना शुरू किया था बड़ी जोर से दो हज़ार तेरह से, और दो हज़ार चौदह में जीतते जीतते तो एकदम पूरा छा ही गया था। और दो हज़ार उन्नीस में मई में जब ये आए तो एक तरीके से काली स्याही की बोतल को इन्होंने बिल्कुल खोल दिया, जिन एकदम दोबारा बाहर आ गया। दो हज़ार बीस में क्या फर्क आया? दो हज़ार बीस में आया कोविड। कोविड को आते ही लॉकडाउन आया। सरकार को, मोदी साहब को, भाजपा को मौका मिल गया लोगों की जुबान को ताला लगाने के लिए, डराव के लिए, जो एक तरीके से कईयों के लिए तो कफन था, कईयों के लिए कर्फ्यू था, कईयों के लिए लॉकडाउन था। कोविड के इस कफन, इस काले सफेद कर्फ्यू, पुलिस की धमकी, वायरस का खुद का धमकी, घर के अंदर घुसने और चुप रहने की बात, टेलीविजन से सिर्फ वही सुनने की बात जो बादशाह सुनाना मांगता हो, उसके अंदर जो इन्होंने किया उनको आने वाली नस्लें माफ नहीं करेंगी। और बात विदेशी सरकार क्या कर सकती है? चिट्ठी लिख सकती है, आपको डिमोट कर सकती है, और आप कह सकते हैं कि नहीं, हम तो बहुत हथियार सब आपसे खरीदते हैं, आपसे फला चीज खरीदते हैं, आप क्यों हमको डांट रहे हो? अगर आपने हमको डांटा तो हम आपसे नहीं खरीदेंगे। आपके ऊपर दोबारा एक तरीके से आपको रोक सकती है, इंटरनेशनल आवाजों को भी रोकने की। तो यहाँ पर जो सरकार है, एक तो इंटरनेशनल आवाजों से ये डरती नहीं है, बहरी है, मोटी खाल की है, इसके बालों में जू नहीं फैलती है, क्योंकि ये जानती है कि मैं इस तादाद में हथियार खरीद रहा हूं फ्रांस से, इंग्लिस्तान से, अमेरिका से, इजराइल से, सऊदी अरेबिया से, कि कोई मेरा क्या बिगाड़ सकता है। मैं तो उनके लिए बाजार हूं। अगर मैं बंद हो जाऊंगा, उनके लोगों की नौकरियां चली जाएंगी, वहां पे कहर आ जाएगा, वहां पे रिबेलियन हो जाएगा। तो जब ये सोचते हैं सरकार भारत की, जब मोदी साहब सोचते हैं कि मेरे में ये कुव्वत है कि मैं लोगों का, अपने लोगों को तो मैंने गला दबा दिया, मुंह से बंद कर किया है, मैं विदेशी सरकारों का भी मुंह बंद कर सकता हूं, तो आप सोच सकते हैं कि उनकी हौसला बुलंदी किस हद तक पहुंच जाती है। उसके बाद तो वो तांडव कर सकते हैं, उसके बाद तो हम लोग तो सब अदना है, चींटी की तरह हमको कल चाहे तो मसल सकते हैं, जेल में भर सकते हैं।
ऐसे माहौल में जबकि वायरस का डर अभी गया नहीं है, ये किसानों का हौसला है क्योंकि वो पिलपिलाती धूप में काम करते हैं, चाहे कितना भी बड़ा ट्रैक्टर भी चला रहा हो, मगर उसको खेत में ट्रैक्टर चलाना होता है, घर में ट्रैक्टर नहीं चला सकता हो। बड़ा किसान हो, छोटा किसान हो, बैल के पीछे हो, ट्रैक्टर के दुम पर हो, कहीं पे, वो जमीन पर चला ट्रैक्टर चलाता है, जमीन के सीने पर, खुदा की धूप से, हवा से, बारिश से। उसी का हौसला है कि बिना मास्क के दिल्ली के बाहर बाउंड्री के ऊपर धावा बोल रहा है। बाकी लोग डरे हुए नहीं आ पा रहे, पुलिस घुसने नहीं दे रही है। जहां पर हम हजारों की संख्या में आते थे, अब सैकड़ों की क्या बीस भी लोग जमा नहीं हो पा रहे हैं। कहां से आएंगे? रास्ते बंद हो जाते हैं, सौ रुपए पेट्रोल हो गया है। ऐसे माहौल में ह्यूमन
लेकिन लेकिन सर, हम कितना भी हथियार खरीद लें और हम हमारी मीडिया उन हकीकत को नहीं दिखाए, लेकिन हम और आप जैसे लोग जो कि भारत के संविधान में, यहाँ की आईन में हमारा अकीदा है और यहाँ हमारा जो हिंदुस्तान का आईन है वो सबके साथ बराबरी की बात कहता है, और आईन हमारा ये भी कहता है कि दुनिया के देशों के साथ हम एक दोस्ती का सुलूक करेंगे और हम डेमोक्रेसी को के जो अकदार होंगे उसको हम आगे बढ़ाएंगे। तो ये कब तक चलेगा? क्योंकि आप देखो, आप इसका असर तो ट्रेड में भी पड़ेगा। जब आप ट्रेड करने के लिए बाहर के मुल्कों में जाएंगे तो वो कहेंगे कि साहब आपका तो ह्यूमन राइट्स में आपका जो ग्राफ है काफी नीचे चला जा रहा है। और साउथ एशिया में एक जमाने में हम लोग बहुत फख्र के साथ कहते थे कि हिंदुस्तान जो है दूसरे ममालिक से बेहतर है क्योंकि यहाँ पे जमहूरियत है, यहाँ पे सारे लोगों को बराबर के हुकूक दिए गए होंगे। लेकिन हम खुद जो है, हम हमारा जो हमारा जो सर है, हम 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 शर्मसार हो जाते हैं इस तरह की चीजों को देख के। तो जो असल में जो पैट्रियोटिज्म है वो ये है कि हम अपने डेमोक्रेटिक अकदार के साथ दुनिया के साथ दोस्ती करें। लेकिन हो क्या रहा है कि हम बाहर, हमारे जो आज के हुक्मरान हैं वो बाहर मुल्कों में जाते हैं, बड़ी भीड़ इकट्ठा करते हैं, वो एक मीडिया एडवर्टीजमेंट होता है, एक मैनेजमेंट होता है, और ये कहा जाता है कि भारत का नाम बहुत आगे बढ़ रहा है, लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है। इन सब बातों को समझना चाहिए जो कि खुद को अपने आप को राष्ट्रवादी सरकार कहती हैं, वो खुद कहती हैं कि मुल्क का भला है वो सबसे ऊपर है, तो क्यों ये मुल्क का नुकसान कर रही है?
आंखों के आंसू आंखों से शर्मसार कुछ लोग होते हैं, जिसकी आंख में सुअर का बाल हो वो कैसे शर्मसार हो? जो किताब मुकद्दस को ना मानता हो, कॉन्स्टिट्यूशन को कागज का टुकड़ा समझता हो, हर रोज बदलना मांगता हो, बिल्डिंग्स बना रहा है पार्लियामेंट की, दोबारा सीट्स इतनी रखी हुई है कि लोगों को शक है कि कॉन्स्टिट्यूशन का क्या करेगा आगे, कितने कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाएगा, कितने अपने लोग लाएगा, क्या करेगा आगे, पार्लियामेंट रहेगी भी नहीं या सिर्फ बिल्डिंग में एक तरीके से वही लोग रहेंगे जमहूरे रहेंगे, जमहूरियत नहीं रहेगी, क्या वो सिचुएशन आएगी? इंटरनेशनल आपने बात कही, कई बार हमारे जैसे लोग जाते थे, कहते थे कि अमेरिका से कि आप चीन से ह्यूमन राइट्स की तवज्जो देके उनको human rights linked trade treaties करते हैं, हिंदुस्तान देश से नहीं करते, पाकिस्तान से नहीं करते, क्या वजह है? अमेरिका के पास भी इसका कोई जवाब नहीं है, क्योंकि ट्रेड इंटरनेशनल रिलेशंस को जो उनकी डायनामिक्स है, उसको जो तेल देता है, उसको जो करंट देता है, वो एक फर्क डायमेंशन है। क्या हिंदुस्तान की इकोनॉमी पे फर्क आएगा? यकीनन आएगा, क्यों नहीं आएगा? हम सिर्फ खरीद थोड़ी सकते, हमको बेचना भी है। और मगर आज की सरकार सोचती है कि वो कल की बात है, आज की बात नहीं है, कल देख लेंगे हम, कल कुछ और कर देंगे, बल्कि उल्टा कर रहे हैं। साउथ एशिया में चाइना के लिए आपने कह के अमेरिका को, ऑस्ट्रेलिया को, जापान को इकट्ठा करके अरेबियन सी में, इंडियन ओशन में आप तमाशा कर सकते हैं, मगर साउथ एशिया में भी जो आपके देश हैं उनसे आपके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं और उन बिगड़ते ताल्लुकातों को आप अपने देशवासियों के ऊपर एक तरीके से झोंप रहे हैं। जब भी पाकिस्तान से हमारी रिलेशनशिप खराब होती है, उसका खामियाजा हिंदुस्तान की मुसलमान जनता को देना पड़ता है। उनको पाकिस्तान एजेंट करके वो कुछ भी कर सकता है। चाइना में कुछ भी होता है तो हमारे नॉर्थ ईस्ट के बेचारे बच्चे बैंगलोर जैसे देश में, शहर में पिट जाते हैं, क्योंकि उनकी शक्ल शायद चाइनीज दूर से लगती हो। इसी तरीके से बांग्लादेश के, आप बांग्लादेश की रिलेशनशिप को लेके आपने असम में, बंगाल में, बिहार में तक में भी, उड़ीसा तक में भी कितने लोगों के ऊपर सताव किया है। तो यहाँ पर तो सरकार ये है कि इंटरनेशनल अरेना में जो हो रहा है उसको भी अपने देशवासियों के ऊपर उल्टा लगा रही है। तो इसके अंदर मगर एक दूसरी बात आपने बहुत अहम की है, ये कब तक चलेगा? प्रेशर कुकर में हमेशा लोग कहते हैं, सरकारें भी कहती हैं, कोर्ट्स भी कहता है कि प्रेशर कुकर ना बनने दो, उसके अंदर हमेशा सेफ्टी वॉल्व रखो, कहीं फट ना जाए। प्रेशर कुकर सिचुएशन आ रही है और काफी हद तक है, आप देख रहे हैं कोई जगह नहीं है। जब गैर भाजपा की सरकारें खुलेआम कह रही हैं कि हम ये कानून नहीं मानेंगे, जब वो अपनी पुलिस को हिदायत दे रही हैं कि किसानों को जाने दो, जब दूसरी सरकार कहती है कि किसानों को हम नहीं जाने देंगे, जब इंटरनल ऐसी एक सिविल टेंशन आ रहा है, तो प्रेशर कुकर में कितना अंदर दबाव है? खतरनाक दबाव है, खतरनाक दबाव है।
फेडरलिज्म का जो आज हो रही है झरझरता, उसका जो सुपरस्ट्रक्चर है, उसका जो तामझाम है, उसके अंदर जो सरिये हैं, वो किस तरीके से कांप रहे हैं, ये जो आप जो समझदार है उसी को उसकी जनाट सुनाई दे रही है, बाकी लोग समझते सब ठीक है।
बाबा साहब अंबेडकर ने भी ये बात कही है कि किसी भी डेमोक्रेसी में गवर्नमेंट भले ही मेजॉरिटी वोट से बन जाती है, क्योंकि हमारे पास अभी इससे बेहतर कोई मतलब मुतबादिल और कोई अल्टरनेटिव नहीं है।
जी हाँ।
मिसाल के तौर पे अगर सौ सीट है तो जिसने इक्यावन सीट जीत ली, फिफ्टी परसेंट प्लस वन, उसकी सरकार बन जाएगी।
उसका भी उसका भी जिन्होंने वोट दिया, उसमें भी जिन्होंने वोट दिया तो तीस परसेंट के ऊपर, तीस परसेंट पे सरकार बन जाती है।
लेकिन जिन्होंने उनचास सीट जीती, जी वोट दिया, जी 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 जी, अगर मान लीजिए एक मिनट के लिए मान भी लिया जाए कि इक्यावन परसेंट वोट के साथ उन्होंने अगर सरकार बना ली, फिर भी जिन लोगों ने इक्यावन परसेंट उनचास परसेंट जिन्होंने वोट किए हैं उनके भी बातों को मानना बहुत ही जरूरी है। और इसीलिए अंबेडकर कह रहे हैं, एक नाइनटीन फोर्टी टू में उनका लेक्चर है और मैं बार बार इस बात को कहता हूं कि मेजोरिटी गवर्नमेंट जो होती है वो मेजोरिटेरियनिज्म से अलग होती है। मेजोरिटी गवर्नमेंट का मतलब यह है कि चलिए fifty percent plus one seats आपकी आ गई, आपने सरकार बना ली, लेकिन जब आप पॉलिसी बनाएंगे तो उसमें तमाम तबके को लेके उनकी बातों को सुनेंगे, उनके रिप्रेजेंटेटिव से आप सलाह और मशवरा करेंगे। लेकिन आप देखिए सर, कितना मतलब अफसोस की बात है कि अगर आप दलित समुदाय के अंदर में चले जाइए तो ये कुछ अपने एक दो नाम नेहाद दलित नेता बना लिए हैं। आदिवासी समाज में चले जाइए, उनके जो असल मसाइल है उसको दरकिनार करके कुछ एक दो नाम निहाद लोगों को बना लिए हैं। ईसाई समुदाय में भी एक दो इनके नाम निहाद लोग बने हुए हैं। मुस्लिम समाज से भी उन्होंने एक दो अपने नाम निहाद लोगों को ले लिया है। इनको लगता है कि ये जो जोकरों को जमा करके, ये जो जोकर को जमा करके ये सरकार को और हुकूमत को आगे चला पाएंगे। लेकिन मैं बार बार इस बात को कहता हूं कि Ambedkar has given us direction some fifty years back, sixty years back कि भाई देखो, कानून कितना भी बेहतर हो जाए, जब तक सारे समुदाय के लोगों को तुम साथ लेके नहीं चलोगे तब तक कानून का निफाज बेहतर तरीके से नहीं हो पाएगा। अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट एक एंड्रू लेस्पर्ट हैं सर, वो उन्होंने बहुत सारी डेमोक्रेसी का मुताला किया है और उन्होंने कहा है कि जिस डेमोक्रेसी में लोगों की भागीदारी को यकीनी बनाया जाता है, जहां पे कंसेंसस से काम होता है, जहां पे कंसोसिएशनल डेमोक्रेसी होती है, जहां पे भागीदारी होती है, इत्तेहाद होता है, इत्तेफाक से काम किया जाता है, वहां पे स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, क्योंकि आपके जो वसाइल हैं, आपके रिसोर्सेज हैं, वो लॉ एंड ऑर्डर पे खर्च ना होके ये लोगों की, आम लोगों की तरक्की पे खर्च होते हैं। लेकिन मैं ये बात बार बार कह रहा हूं, हमारी क्या बिसात है, हमारी कौन सी आवाज की ताकत है, लेकिन एक अच्छा हुक्मरान वही होता है जो सुनता है सबकी बात की। लेकिन आजकल इस मुल्क के अंदर में अगर उनके मुताबिक अगर सुर में सुर मिला के अगर आपने नहीं बोला तो कब आपके ऊपर देशद्रोह के मुकदमा लग जाएंगे, कब आपके ऊपर कौन सा काला कानून लगा दिया जाएगा। डॉक्टर कफील खान को देखिए, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में इतने बेहतरीन डॉक्टर एक तकरीर दे रहे हैं, एक स्पीच दे रहे हैं, और उसको एग्जीक्यूटिव पुलिस किस तरह से उसका इस्तेमाल करके उनको जेल में डालती है, और फिर यही अदालत कहती है, जी इसी अदालत कहती है कि उनका बयान तो देश को जोड़ने वाला था, ये देश को तोड़ने वाला कहां से आ गया।
मैं उनको जानता हूं, उनसे मिल चुका हूं मैं।
तो सर मैं ये कह रहा हूं कि आप जो हैं, जो कि वंचित तबके के के नब्जों पे आप अपना हाथ रखते हैं, उनके दिल की आवाज आप सुनते हैं, उनके अंदर में किस तरह की बेचैनी है और हम लोग कैसे डेमोक्रेटिक वॉइस को मजबूत कर सकते हैं, इस देश को बचाना हमारे लिए ज्यादा अहम है। हम लोगों को उन शक्तियों को, नफरत अंगेज जो ताकतें हैं, उनको बाहर करनी होगी। तो कुछ आप अपने मुशाहिदे, अपने तजुर्बे से बताइए कि हम लोग इस मुश्किल की घड़ी में कैसे हम इसका मुकाबला करें, और एक तरह का जो विश्वास की कमी हो रही है मेजोरिटी कम्युनिटी और माइनॉरिटी कम्युनिटी के बीच में, और कहीं ना कहीं लग रहा है कि जो जो सरकार, जो इक़्तिदार सत्ता में है, वो मेजोरिटी कम्युनिटीज को रिप्रेजेंट कर रही है। हालांकि ऐसा नहीं है, मैं मेजोरिटी कम्युनिटीज में पैदा हुआ हूं, लेकिन मेरी भी बदहाली, मेरी भी हालत वही है जो डॉक्टर John_Dayal की है। तो हम लोग कैसे, जो वंचित लोग कैसे एक तरह से एक इत्तेहाद पैदा करें और अपनी अपने आप में एक दोस्ती भाईचारे को बढ़ाएं, जिसको तोड़ने के लिए दिन रात कोशिश ऊपर से हो रही है।
ये देश हमारा है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। पार्लियामेंट डेमोक्रेसी की जो मदर कहलाई जाती है इंग्लिस्तान, वहाँ की ऑपोजिशन को लॉयल ऑपोजिशन कहते हैं, क्योंकि वो देशद्रोही ऑपोजिशन नहीं है। वोट कम मिले ऑपोजिशन में आ गई, मगर देश के प्रति, देश के चिन्हों के प्रति उतनी ही लॉयल है जितने प्रधानमंत्री या और मंत्री हों। ये कानून और ये डेमोक्रेसी का एक फर्ज ही नहीं है, इसके बिना डेमोक्रेसी हो ही नहीं सकती है। डेमोक्रेसी में रूलिंग पार्टी और ऑपोजिशन पार्टी दो पार्टीज नहीं है एक तरीके से। एक है कि एक आजकल राज करेगी, मंत्री होंगे, दूसरी है उतनी ही लॉयल है, उसकी भी देश के प्रति उतनी श्रद्धा है, गरीब के लिए उसमें उतनी ही उसमें हिमा, हिमायत करती है, हिमाकत नहीं करती है। वो ये फर्क मेरा ख्याल है मोदी साहब और उनकी जो राजनीति है वो नहीं समझ पाते हैं। वो समझते हैं कि उनको दैवी शक्ति से राज करने की क्षमता मिली है और बाकी सब लोग विदेशी हैं, आदमी ही नहीं है, आप कह सकते हैं सिटीजन ही नहीं है उनकी निगाह में। मगर ये नजरिया चलता नहीं है, क्योंकि कॉन्ट्रडिक्शंस पार्टी में भी आते हैं। अमित शाह भी बाय the way अपने आप को किसान कहते हैं, आज मेरा ख्याल है भाजपा के अंदर भी थोड़ी तिलमिलाहट है। वो जानते हैं कि जब बाकी लोगों के ऊपर अत्याचार इस दम से हो गया और इनके अब शक है कि अगला दौर जो इनकी ऑपोजिशन में आएगा अंदरूनी आएगा, तो हमारे खिलाफ भी एक्ट कर सकते हैं। आप सोचिए, मैं एक बहुत छोटी सी बात करता हूँ। इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लाई, उसके अंदर आर एस एस को भी बंद किया, सी पी एम को भी बंद किया, लालू यादव को भी बंद किया, बहुत लोगों को बंद किया, मगर कई कांग्रेसियों को भी बंद किया, चंद्रशेखर को भी बंद किया, यंग टर्क्स जो थे कांग्रेस के अंदर उनको भी बंद किया, लिबरल स्ट्रीम थी, सोशलिस्ट स्ट्रीम थी, उनको भी बंद किया, माइनॉरिटीज के लोग थे उनको भी बंद किया, क्योंकि इंटरनल ऑपोजिशन को भी कंट्रोल करना है। अभी आज की तारीख में कहना मुश्किल है कि ये जो दो तीन लोग राज कर रहे हैं ये अपने आप को किस तरीके से किसको सोचते हैं कि कौन हमारे खिलाफ है। आप ये सोचिए कि इनको बहुत कई सदमे मिल चुके हैं। शिवसेना का सदमा छोटा सदमा नहीं है। शिवसेना जब भाजपा से अलग हुई, हम उसकी बात का पूरी अहमियत नहीं समझ पा रहे हैं। हिंदुत्व पर लड़ने वाली इनकी इतने दिनों से साथी, जिसको ये सोच रहे थे कि वो हमारा नहला छोटा इस भाई है, हमारे साथ ही चलता है एक तरीके से, जिनको हम नहीं पकड़ पा रहे उनको वो पकड़ पा रहा है। उसका जो रिबेलियन है, पावर के ऊपर रिबेलियन है, वो इनको उसने काफी बड़ा चपेट मारा, उससे अभी अभी भी चिल्ला रहे हैं, पका रहे हैं। तो किस तरीके से हमारे ऊपर अब दायित्व आता है कि एक बात तो है कि हम एक दूसरे से इस वक्त ना लड़े, हमको देखना है एकदम अर्जुन की तरह मच्छी की आंख देखनी है कि दुश्मन कौन है। सतहत्तर में ऑपोजिशन, आप सोचिए सी पी एम में और आर एस एस में क्या क्या चीज कॉमन है। एक आधी निक्कर पहनता है, एक पूरी पैंट पहनते है, एक लाल कमीज पहनता है, एक काली कमीज पहनते है, एक मांस खाता है, एक गौ भक्त है, एक गांधी का खूनी है, दूसरा गांधी को ऑपोजिशन करता था, मैं गांधी का खूनी नहीं था। क्या कॉमन था? मगर एक कॉमन कॉज के ऊपर इकट्ठे आए, एक कॉमन कॉल के ऊपर इकट्ठे आए। और इंदिरा गांधी जैसी पावरफुल को भी इमरजेंसी कम करनी पड़ी, हटानी पड़ी, इलेक्शन आना पड़ा, हारी, दोबारा आई उसकी अलग वजह है, मगर हारी और बुरी तरह हारी। साउथ इंडिया में कहते हैं जीती, मगर वहां पे भी आप देखेंगे तो इश्यूज फर्क हो गए थे। हमको अब बिहार में हमने देखा ऑपोजिशन इकट्ठी हुई, और अगर भाजपा और नीतीश जीते तो दांत की खाल से जीते हैं, हार भी सकते थे एकदम। तो वहां पे मौका था, हाथ से चला गया, कोई बात नहीं, रोने की बात नहीं है। बंगाल आ रहा है, केरला आएगा, दक्षिण के और प्रांत आ रहे हैं, और फिर बाद में तो यूपी आएगा ही ना, आज नहीं तो कल। हाँ, बड़ी कोशिश की जा रही है वहां पे किस तरह पोलराइज किया जा रहा है, शादी के ऊपर पोलराइज किया जाता है, प्यार जैसी खूबसूरत चीज के ऊपर, जिसके ऊपर हिंदुस्तान में प्यार के ऊपर आप लोगों को पोलराइज कर रहे हैं। शीरीं फरहाद तो पर्शिया की तरफ थे, मगर सोनी माहीवाल तो अपने ही थे, बैजू बावरा तो अपने ही थे। हा? तो गंगा में यमुना होके रहेगा मिलन हमारा तुम्हारा, उस गानों के ऊपर जहां पे ये प्यार है दक्षिण से लेके उत्तर तक, वहां पे आप प्यार को क्रिमिनलाइज कर रहे हैं। आप कोई जानता नहीं है किसके ऊपर कब आ जाएगा, कैसा कानून बन जाएगा। ये जो बेहुदापन आ गया है राजनीति में, इससे पता लग जाता है कि कितनी खिसियाहट आ गई है हमारे राजाओं में। जो राजनीति का बेहुदापन है, ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी से इसका दूर दूर तक लेना देना नहीं है। कानून बनाना, लिबरल कानून बनाना, डिस्कस करना, असेंबली में डिस्कस करना, पार्लियामेंट में डिस्कस करना, क्या बात हो गई है। आजकल गवर्नर और गुंडे में कोई फर्क ही नहीं रह गया, चाहे वो बंगाल हो या उत्तर प्रदेश हो या गुजरात हो या कहीं पे भी हो। अगर कांग्रेस की सरकार है तो गवर्नर अपने आप को बिल्कुल ही गुंडा की तरह समझता है, भाजपा की सरकार हो तो रबर स्टैंप से भी ज्यादा रबर स्टैंप बन जाना है। तो यहाँ पे
सर आपने सर आपने चीजें बहुत देखी और मेरे पास बहुत सवाल, इसलिए बहुत जल्दी जल्दी बहुत सारे सवाल के आंसर मैं लूंगा। आपको क्या लग रहा है कि ये जो चल रहा है, जोर जबरदस्ती का जो राज चल रहा है, क्या हम लोगों को और वेट करना पड़ेगा कि इसके कंट्राडिक्शन सामने आने लगे हैं?
इसके कॉन्ट्रडिक्शन आने शुरू हो गए हैं। <clears throat> मैंने बताया सबसे बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन होता है जब आपके दोस्त आपका हाथ छोड़ने लगे, किसी भी वजह से। वजह तो ढूंढेंगे, वो हाथ छोड़ना मांगते हैं, इस वास्ते वो वजह ढूंढते हैं, वो वजह मिल जाती है। शिवसेना मेरा ख्याल है बहुत बड़ा सिग्नल है, उसका बहुत रहेगा। उसके बाद हमारे राजाओं में, मैं उनको राजा ही कहूंगा क्योंकि ये डेमोक्रेटिक तो है ही नहीं ना, फ्यूडल हो गए टोटली। ये इनमें जो खिसियाहट आ गई है। तीसरा, कोविड के अंदर गरीब ने पता नहीं कैसे वोट दिया या नहीं दिया हो, मगर जिस तरीके से उसकी रोजी रोटी चली गई है, उसके मुंह का निवाला छीन लिया गया है। कितने लोग मरे हैं सरकार बताती नहीं है, क्योंकि लाशों के चेक तो किया नहीं कैसे मरे, जो अस्पताल में मरा उसी के हमको पता, बाकी कैसे मरे कोई पता नहीं है। जैसे कभी हमको हिंदुस्तान पता नहीं लगता था भूख से कितने मरते हैं या डायबिटीज से कितने मरते हैं, उसकी कोई फिक्र होती नहीं थी, क्योंकि कौन लाएगा लाशों की चेक, कौन करेगा पोस्टमार्टम, कौन करेगा। ये जो आया और इसकी जो एक तरीके से इसके ऊपर जो यूनिटी आई, और जिसको हम देख रहे हैं किसान की इस प्रोटेस्ट में, किसान की प्रोटेस्ट महाराष्ट्र में भी हुई थी उस वक्त, शायद इस जोर से एक ऑल ग्रुप अक्रॉस, छोटे फार्मर से लेके लैंडलेस फार्मर से लेके प्रकाश सिंह बादल तक, जाट से लेके दलित फार्मर तक, मार्जिनलाइज्ड फार्मर तक, ट्राइबल्स तक, ये जो एक यूनिटी आई है, ये कटिंग अक्रॉस पार्टी लाइंस, ये बड़ी सेमिनल, बहुत अंदरूनी गहरी यूनिटी है। ये किस तरीके से आगे भाग लेगी, सरकार इसको कुचलने का क्या षड्यंत्र करेगी, अभी तक तो साम दाम दंड भेद अभी तक चला नहीं है, क्योंकि किसान के पास समय है, और खासकर दिल्ली यूपी का किसान क्योंकि घर के पास है, वो भूखा भी नहीं मरेगा। दक्षिण भारत से आते रहेंगे जाते रहेंगे, बिहार से आते रहेंगे जाते रहेंगे। ये जो हो गया, और कभी भी किसी भी समय दिल्ली को दबोच सकते हैं, इसकी नब्ज पकड़ सकते हैं, इसकी सड़कें बंद कर सकती है। ये बहुत बड़ा तनाव है और इसको पुलिस से, फौज से डराया डराया नहीं जा पाएगा। ये किस तरीके से अगले कुछ दिनों में आता है, इससे हमको पहला इंडिकेशन मिलेगा, क्योंकि इसके दिमाग हटाने के लिए ये लव जिहाद, ये अगड़म सगड़म यूपी में ये लोग कर रहे हैं वगैरह वगैरह कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि शुरुआत हो चुकी है। दो सौ चौबीस अभी दूर है, मगर उससे पहले
तो तो सर शुरुआत हो चुकी है, लेकिन ये भी तो है, मतलब अगर हम अगर दिल की बात करें कि जब तक आप अपॉर्चुनिटीज को, अवसर को, मौके को हासिल करने के लिए मेहनत नहीं करते हैं, तब तक आपको अवसर और विजय नहीं मिलती है। जैसे जैसे कहते हैं ना, fate favours the brave, fortune favours the brave. जी, जो घोड़े पे सवारी करता है उसी उसी को वही जंग जीत सकता है। लेकिन जो हमारे अपोजिशन पार्टी जो हैं, उनके अंदर में जिनको हम कहते हैं कि सेकुलर अपोजिशन पार्टी है, उसको भी लेके हमारे बहुत सारे दोस्त जो राइट विंग की तरफ है वो हमको कहते हैं कि आप बताइए ये जो जो राइट विंग पार्टियां हैं, जो बीजेपी है, उनके पास एक एजेंडा है, उनके पास एक आइडियोलॉजी है, उनके पास एक सपना है, इन लोगों के पास क्या है? आपस में झगड़ रहे हैं, इनके अंदर में परिवारवाद है, ये लोग भी सॉफ्ट हिंदुत्व करते हैं। तो आपने तो सेकुलर पार्टियों को बहुत दिनों से देखा है, तो क्या सेकुलर पार्टियां सही में सुस्त हो गई हैं या फिर वो काम कर रही हैं और उनके कामों को मीडिया दिखा नहीं रही है और उनकी इमेज एक एक पैसिव अपोजिशन पार्टी को जानबूझ के फैलाया जा रहा है?
उनके पास माँ है, जैसे कह सकते हैं फिल्म वाले कहते हैं लोग, उनके पास माँ है, और आज की माँ है हिंदुस्तान का गरीब। आपने देखा बिहार में यहाँ पे कास्ट बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, और जिसकी वजह से पिछली बारी, इस बारी नहीं, इसके पहले थोड़ी सी मुँह की खानी पड़ी थी, मगर इस बारी cutting across ideology and caste एक यूनिटी आई, जिसका फल देखा हमने। फल ये देखा कि अब तो बिहार में मनमानी नहीं कर पाएंगे, डर गए थोड़े बहुत। आगे किस तरीके से खेलते हैं बंगाल में खासकर, उससे हमको इंडिकेशन मिलेगी कि कुछ सबक सीखे कि नहीं सीखे। ये कहना आसान है क्योंकि कोई भी, जब देखिए मैं पचास साल से ज़्यादा हो गया मेरे को अखबार नवीसी करते हुए, मैं देखता रहा हूँ कि जब एंटी कांग्रेसिज्म आता था तो पार्टीज ऑपोजिशन की राइट विंग लेफ्ट विंग सब एंटी कांग्रेसिज्म पे चलती थी। अब कांग्रेस, आज की कांग्रेस आप कह सकते हैं भाजपा है, वो कईयों को अपने साथ रखती है जो कि पुरानी एंटी कांग्रेसिज्म के थे, जैसे कि उड़ीसा, वहां पे नवीन पटनायक, उसका राज चलता रहे लोकसभा में और बाकी जगह पे वो मोदी का साथ देता है। दोनों तेलुगु समाज, तेलंगाना और आंध्र, कट पाएंगे, मर जाएंगे, मगर कांग्रेस को हराने के लिए भाजपा को सपोर्ट कर देंगे। तमिलनाडु, ये जो पार्टीज हैं जो आज भाजपा का सपोर्ट कर रही है, अगर कल इनमें थोड़ी सी अकल आ गई, मेरा ख्याल है उनके ऊपर काम शायद चल भी रहा हो, तो इतना आसान नहीं रहेगा भाजपा के लिए। और जैसे मैंने कहा, भाजपा में भी एक डिवीजन है। भाजपा में अभी तो आप आ, हम भाजपा आर एस एस की रिलेशनशिप को आम जनता समझ नहीं पाती, क्योंकि ये पार्टी पॉलिटिक्स में काम आम जनता की समझ में नहीं आता है कि किस तरीके से भाजपा का मोबिलाइजिंग पावर आर एस एस है, पोलराइजिंग पावर आर एस एस है। अगर हाथ हटा ले तो क्या होगा, वहां पर क्या हो रहा है हम लोग जानते नहीं, क्योंकि रिपोर्ट नहीं हो रही है। और जो मीडिया है, जिसको आजकल गोदी मीडिया कहते हैं और अंबानी मीडिया कहते हैं, और जिसके अंदर तकरीबन सभी आ रहे हैं, हम आजकल इंटरनेट को भी अब कह सकते हैं कि उसके ऊपर जो बिजली आ रही है बी एस सी एस दिल्ली में तो अंबानी की वजह से आ रही है, कल बंद कर दे। जियो सबसे ज्यादा सस्ता है पूरे गरीब लोगों के पास, वो ये क्योंकि उसने इस तरीके से मोनोपोलाइज कर लिया है कि अगर कल जियो कह दे कि मैं नहीं दूंगा तो सारे मोबाइल फोन एकदम तरीके से आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए ठप हो जाएंगे। ये खतरनाक चीजें जो हैं ये एक दूसरा अंदाजा करती है, मगर इसकी वजह से शायद आम जनता तक पता नहीं चल पा रहा है और हमको भी नहीं पता चल पा रहा है कि आम जनता के दिल में क्या गुबार है, क्या उबाल आ रहा है, उसके पेट के अंदर क्या वो पनप रहा है। ये मेरा ख्याल है अगले ग्यारह बारह महीने में, अगले एक साल में आएगा। क्योंकि एक बात और मैं आपको बताना मांगता हूँ, जो मेरे डॉक्टर ने मेरे को अपने बारे में बताई है कि जॉन, अगर आप सोचते हैं कि दो हज़ार इक्कीस में सब ठीक हो जाएगा, कोविड एकदम ठीक हो जाएगा वैक्सीन से, ऐसा नहीं होगा।
वैक्सीन आने के बाद भी एक साल लगेगा वैक्सीन को पूरा असर देने में, वैक्सीन को पूरा बंटने में।
लेकिन सर मैं ये कह रहा था सर, थो, थोड़ा सवाल को मैं ये सोच रहा था आपसे कि देखिए हम लोगों के सामने भी ये सवाल पूछा जाता है और बहुत सारे सवाल लोगों के दिलों में दबे हुए हैं, पूछ नहीं पाते हैं कि आप देखिए ये एक पार्टी है जिसका एजेंडा मनुवाद पे है, लेकिन उसके लीडर जो है वो घर घर घूम के मेंबरशिप ले रहे हैं। और एक पार्टी है जो कह रही है कि हम अम्बेडकर के रास्ते पर चलते हैं, गांधी के रास्ते पर चलते हैं और भगत सिंह के रास्ते पर चलते हैं, और उनके नेता रैलियां नहीं करते हैं। एक पार्टी है जो कहती है कि राम मंदिर बनाएंगे, उसके लिए जैसा होगा वैसा करेंगे। और दूसरी पार्टी है जो कसम खाती है कि हम हम ये देश को हम धार्मिक नहीं बन, बनने देंगे, वो सोने की ईंट वहां पे वहां पे भेज देती है। तो ये जो डबल कंट्राडिक्शंस जो चलता है, और आप जरा देखिए दिल से आप आप बताइए कि जो वोट जो बीजेपी का बढ़ा है वो सिर्फ सवर्णों का तो वोट उनके पास तो नहीं है ना। सवर्ण लोग, अपर कास्ट लोग डेफिनेटली उनके कोर वोटर्स हैं, उनके अंदर में और जोर शोर से वो राइट विंग को वोट करते हैं, लेकिन उन्होंने दलितों के खास वर्ग को अपने साथ कर लिया है, ओ बी सी के खास वर्ग को अपने साथ कर लिया है। लोग तो ये कह रहे हैं कि मुसलमानों में भी एक खास सेक्ट को थोड़े बहुत को अपने साथ कर लिया है। ईसाइयों के बीच में लोग कहते हैं, पता नहीं आप मुझे करेक्ट कीजिएगा, आप ज्यादा जानते हैं, कि कैथोलिक चर्च में भी जो कुछ लोग जो ऊंची सोच के जो लोग हैं उनको भी अपने तरफ केरला के अंदर में उनको अपनी तरफ लाने की कोशिश करते हैं। तो उनका सोशल बेस बढ़ रहा है, बावजूद इसके कि उनका पूरा का पूरा जो एजेंडा है वो मनुवाद पे है, वो बराबरी पे नहीं है, वो हिंसा पे है, वो और इधर के लोगों का जो जो पूरा का पूरा जो एजेंडा है वो भाईचारे पे है, लेकिन वो कामयाब कैसे हो पा रहे हैं?
नहीं, ये तो सच है कि आर एस एस और भाजपा सेंध लगा रहे हैं हर समाज में, दलितों में, ट्राइबल में, ईसाइयों में, मुसलमानों में, हर जगह ढूंढ रहे हैं उस आदमी को, उस गद्दार को जो आज के भले के लिए अपनी कौम को बेच दे। और ऐसे लोग तो होते ही हैं ना। ईसा मसीह को भी सूली पे चढ़ाने के लिए यहूदियों में तो नहीं, उसी के साथियों ने किया था, जुडास इस्कारियोत ने चढ़वाया था। मगर दूसरी बात यह भी है कि आप सोचते हैं कि सीता मैया की ज़मीन बिहार में लोग धार्मिक नहीं है क्या? शायद ईंट भी भेजते हो, मगर भाजपा के खिलाफ भी काम कर सकते हैं। मैंने आंध्रा की बात की, तेलंगाना की बात की, वहां पर लोकल तो भाजपा को वोट नहीं मिला ना। हैदराबाद में मिला क्योंकि वहां पे मुसलमानों के खिलाफ जो थे उन्होंने दे दिया, मगर बाकी जगह तो नहीं मिला ना, केरला में नहीं मिला। तो ये सिर्फ कह देना कि यूनिटी नहीं है और भाजपा सब जगह कर रहा है, ऐसा भी नहीं है। तिल तिलसिम जोड़कर, गिनतियां जोड़कर, टुकड़े टुकड़े जोड़कर जीत लेता है सीटें। मगर कल क्या होगा अगर हवा फैलती है कि यह आदमी हारने वाला है या खुदा न खास्ता लीडरशिप स्ट्रगल आ जाए, तो क्या अगला भाजपा नेता इस तरीके से लोगों को जमा कर पाएगा?
सोचने की बात है, नहीं कर पाएगा।
सर पैसे का तो रोल होता है, और हम मुझे ये भी पता है कि उगते हुए सूरज को सब लोग सलाम करते हैं, इस बात से मैं पूरी तरह से आपके साथ इत्तेफाक जाहिर कर रहा हूं। लेकिन मैं कह रहा हूं जिन्होंने कसम खाई थी कि हम वंचित तबकाओं को आवाज देंगे, उनकी तरफ से कोशिश दुगुनी होनी चाहिए थी, चार गुनी होनी चाहिए थी। उस तरह की चीजें उनकी तरफ से नहीं देखने के बाद एक कहीं ना कहीं मायूसी है। इस बात से आप भी पूरी तरह से इनकार नहीं कर सकते हैं। आप देखिए कि आज मुसलमान नौजवानों को जिस तरह से गिरफ्तार कर लिया जाता है, जिस तरह से उनके ऊपर हमले हो जाते हैं, कितने सेकुलर लीडर होते हैं उनके साथ खड़ा होने के लिए।
मैं
मिसाल के तौर पर जामिया मिलिया इस्लामिया में एक एक नौजवान थे जो कि एक सामाजिक इंसाफ की पार्टी बिहार की थी, उसके साथ से जुड़े हुए थे। उनको गलत केसों में उनको जेल में डाल दिया गया, आठ नौ महीने से वो जेल में हैं, और आज तक वो जो समाजी समाजी इंसाफ की जो पार्टी है वो आज तक उनके साथ, कम से कम उसके जो बड़े कद्दावर नेता हैं, कम से कम पब्लिक में उनके साथ खड़े नहीं हो पाए। तो उनके दिलों में कहीं ना कहीं ये दर्द होता है, उनको लगता है अरे मुसलमान क्या है, अरे हम तो सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ लड़ेंगे तो वह तो ऐसे ही वोट दे देगा, ईसाई क्या है, हम तो बीजेपी का भूत दिखाएंगे तो तो हमारे साथ आ ही जाएगा। ये जो सोच है वो कहीं ना कहीं उनके अंदर में अलगाववाद अगर नहीं कहें तो एलिनिएशन जरूर पैदा करता है, और ये बड़ी खतरनाक चीज है और इसको हमको रोकना पड़ेगा। और उन्हीं की आइडियोलॉजी में जी
मैं मैं मेरा ख्याल मैं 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 तो आपको तो टोकना मांगता हूँ, क्योंकि ये शायद मेरा ख्याल है ज़्यादती हो जाएगी कहना कि हम लोगों के दिल में जो दुख होता है जब हम जानते हैं कद्दावर लोग हमारे साथ नहीं खड़े हैं। कांग्रेस पार्टी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह, बाकी लोग शायद हमारी आवाज़ में आवाज़ मिला के नहीं बोल रहे, हमारे लिए जेल नहीं जा रहे, दिल में दुख होता है, मगर उसकी वजह से इस दूर इतनी दूर चले जाएंगे हम, ये कहना मेरा ख्याल है गलत होगा।
सर, मैं दूर जाने की बात नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि जब सर्जरी होगी, मतलब दिल से मैं कह रहा हूं, हमारे सारे दोस्त लोग सर, जब सर्जरी होगी तो कहीं ना कहीं ये आवाज, हमारी भी आवाज भी वहां तक पहुंचनी चाहिए कि हम हम सेकुलर जमात को ही वोट देते हैं, लेकिन हम बहुत तकलीफ में उनको वोट देते हैं, बहुत तकलीफ में उनको हम वोट देते हैं, आप, आप बहुत तकलीफ के साथ हम उनको वोट देते हैं, क्योंकि आप उस एजेंडे को पार्लियामेंट में नहीं उठा पाते हैं, आप वॉकआउट कर जाते हैं, आप हमारे कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा नहीं होते हैं।
मेरा
गेम जो है ऊपर से ऐसा गेम जो दक्षिणपंथी ताकतें हैं, ऐसा गेम का जो रूल सेट कर देती हैं, इनको वंचित तबके के सवालों को मरकज में डालना चाहिए, लेकिन होता क्या है, ये सॉफ्ट हिंदुत्व के रास्ते पर चली जाती हैं। इसी बात का दर्द होता है।
सॉफ्ट हिंदुत्व मेरा ख्याल है सच बात है, खासकर कांग्रेस के ऊपर ये नब्बे प्रतिशत बात नाजिल होती है।
मगर हर पार्टी पे तो नहीं होती है। सॉफ्ट हिंदुत्व की भी अपनी एक मियाद है, अपनी एक लिमिट है, एक हद है, उसके आगे तो सॉफ्ट हिंदुत्व नहीं कर पाएगी। सॉफ्ट हिंदुत्व Dalit पर नहीं चलेगा, सॉफ्ट हिंदुत्व उन्हीं पे चलेगा जहाँ पे इस्लामोफोबिया पहले से हवा डाल चुका हो। मेरा ख्याल है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में आम आदमी की आम ज़रूरतें, उसके पेट की ज़रूरत, उसके बच्चों की ज़रूरत, धर्म से बहुत दूर, उन ज़रूरतों के ऊपर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाना चाहिए और बनेगा, क्योंकि उसके बिना लड़ाई नहीं हो पाएगी। लड़ाई ये नहीं हो पाएगी कि मंदिर बनेगा या मस्जिद बनेगा और कौन उसके साथ है और जो राम के साथ नहीं है गद्दार है। बनेगा कि कौन हमको रोटी दिलाना, दवाई दिलाना, कोविड के खिलाफ इंजेक्शन दिलाना, रोजी रोटी के इस मुद्दों पर आएगी बात। ट्राइबल्स की जो उनकी ज़मीन के अंदर जर ज़मीन जल, उन इश्यूज के ऊपर लड़ाई जो है। और तभी मैं दोबारा एक बात कहना मांग रहा था कि ये जो बहुत हमको हल्की सी जो झलक दिखाई दी है किसान एकता में, और कोविड के बावजूद, कोविड के काले कानूनों के बावजूद एक तरीके से जो यूनिटी थी थोड़ी बहुत दिखाई दी है, उसको हमको एक तरीके से संजो के रखना है। उन लोगों को हमेशा शर्मिंदा नहीं करना है कि आप ये नहीं कर रहे, आप ये नहीं कर रहे, आप ये नहीं कर रहे, करना है। उनको एनकरेज करना है, एक माहौल बनाना है जिसमें वो भयभीत ना हो जाए कि अगर हम एकदम सड़क पर नहीं आ गए, अरेस्ट नहीं हो पाए तो लोग हमको शर्मसार करेंगे। उनको एनकरेज करना है कि आप आइए, हल्के हल्के आइए, आइए तो सही, इधर आइए, इकट्ठे आइए, इस बात पर फिक्र कीजिए। मेरा ख्याल है पब्लिक के पास भी, आप जैसे लोगों के पास भी, जो इंडिपेंडेंट मीडिया नया पैदा हुआ है उसके पास भी हल्के हल्के इनको हाँक के, इन भेड़ों को हाँक के इकट्ठा करना है ताकि ये भेड़ियों का मुकाबला कर पाए। इनको इतना डराना नहीं है, शर्मसार नहीं करना है कि इनमें जो एक दूसरे से भी एक ये झेपने लगे, इनको कॉमन करना है। मुसलमान की पार्टी मैं बता देता हूँ, चाहे मुसलमान हो या ईसाई हो, उसको सेक्युलर लोग ही बचा पाएंगे। कोई मुसलमान पार्टी मुसलमानों को नहीं बचा पाएगी, कोई ईसाई पार्टी, कोई केरला का पॉलिटिशियन हमको नहीं बचा पाएगा, क्योंकि जहां पर हम पर सताव है वहां पे ये पॉलिटिशियंस नहीं है, पुलिस में नहीं है, फौज में नहीं है। हमको सेक्युलरिज्म ही बचाता है, हमारी जुबान को, हमारे जिस्म को, हमारे पेट को सेक्युलरिज्म ही बचाता है। यहाँ पे बराबरी देता है, और वो बराबरी आप लोगों के, आपने आप कहा कि आप मेजॉरिटी कम्युनिटी के हैं, आप मेजॉरिटी कम्युनिटी के लिए आप हमारे साथ हैं, आप सेक्युलर ही मेजॉरिटी कम्युनिटी है। अगर आप उस बात से
मैंने कहा पैदा हुआ हूँ, पैदा हुआ हूँ, मेजोरिटी कम्युनिटी में पैदा हुआ हूँ।
हाँ हाँ, वो तो ना आपका हाथ था उसमें ना मेरा हाथ था कि मैं ईसाई पैदा हुआ, मगर हम लोग सेक्युलर पैदा हुए और वो जो समाज है वो हमारी खाल के रंग से, हमारी जुबान से, हम कहाँ पैदा हुए हैं, किस धर्म में हमारा जन्म हुआ है, उनसे अलग है।
<laughs>
और वहाँ पे हमारा हमारा भी उतना ही हक बन जाता है, उतना ही फ़र्ज़ बन जाता है जितनी राजनीतिक पार्टीज का है कि हम एक दूसरे को शर्मसार ना करें, फर्दर डिवाइड ना करें, क्रिटिकली चैलेंज ना करें, कंस्ट्रक्टिवली चैलेंज करें। ये दोनों फर्क किस्म के चैलेंज है। क्रिटिकली आप चैलेंज कहेंगे, आप अंधे को अंधा कहते रहेंगे।
तो आप ये कह रहे हैं जी दोस्तों, डॉक्टर John_Dayal साहब ये कह रहे हैं, जैसा कि मैं समझ पाया हूं, कि हमें आलोचना, तनकीद, क्रिटिसिज्म करने से कोई नहीं रोक रहा है सेकुलर पार्टियों को, और हमें उनका अंधभक्त नहीं बनना चाहिए, लेकिन मौके को देखते हुए, बड़े गोल को देखते हुए, हमें मौके की नजाकत को देखते हुए।
मौके की नज़ाकत को देखते
जी sir, I stand corrected. Sir को बहुत अच्छी उर्दू आती है जी, आ, मैं भी उर्दू में लिखता हूं, लेकिन मुझे लग रहा है कि आपसे मुझे बहुत कुछ सीखना पड़ेगा जी। तो मैं कह रहा हूं मौके की नजाकत को देखते हुए आ, हम लोगों को उनके साथ रहना पड़ेगा और उनको उनको मदद करनी पड़ेगी। एक और सवाल है सर, खासकर नौजवान जो हमारे दोस्त हैं वो इस सवाल का हल आप जैसे तजर्बेकार और तज्जियाकार से सुनना चाहते हैं कि कुछ पार्टियां जो हैं, जो हैदराबाद से आई हुई हैं, वो बहुत इलाकों में इलेक्शंस वो, वो लड़ चुकी है, लड़ रही है। उसका कहना यह है, हैदराबाद की पार्टी का कहना यह है कि हमें कोई इलेक्शंस लड़ने से रोक नहीं सकता, ये हमारा जमहूरी हक है। और दूसरी तरफ जो सेकुलर खेमा अपने आप को कह रहा है कि ये साहब इलेक्शंस लड़ने के बाद सेकुलर वोट में बिखराव कर देते हैं और जाने अनजाने से फिरका परस्त ताकतें जो होती हैं वो इख्तदार में आ जाती हैं। तो ये ये जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज है इसमें सबको इलेक्शंस लड़ने का हक है, मगर इसके साथ साथ हमको ये भी देखना है कि हमारा बड़ा गोल है वो हमारी आंखों से दूर न चला जाए। इस नाजुक मौके पे आप अपने तजर्बे, अपने अनुभव से हम लोगों की क्या रहनुमाई करना चाहेंगे?
हुए, चाहे ओवैसी हो या पासवान हो, क्योंकि मेरे को नाम लेने से कोई रोक नहीं सकता। वोट काटते हैं, इसमें शक नहीं है। क्या उनको इलेक्शन लड़ने का हक है? यकीनन हक है। और असम की पार्टी को भी हक है और अकाली दल को भी हक है और बाकी सबों को हक है। मगर उनको देखना है कि जब आप मगरमच्छ के ऊपर बैठते हैं या जो चिड़िया मगरमच्छ के दांत में से कीड़े और सड़ा हुआ गोश्त निकालती हैं, उनको बड़े ध्यान रखना पड़ेगा कि मगरमच्छ ने अगर मुंह बंद कर लिया तो हमारा क्या होगा, मगरमच्छ ने गोता लगा लिया तो हमारा क्या होगा। और मेरा ख्याल है जब तक ये देखती हैं कि मगरमच्छ छिछले पानी में है, जब तक ये देखती हैं कि ज़िंदगी और मौत का सवाल नहीं है, तो ये दोनों तरफ से फिशिंग करती है।
मुसलमान की हिमायत भी करती है, मगर ये भी देखती रहती है कि मुसलमान की हिमायत ही ना जीते। दलित की हिमायत भी रखती है, दलित की नुमाइंदगी भी करने का दावा रखती है, मगर ये भी देखती रहती है कि दलित के असली नुमाइंदे ना जीत पाए, क्योंकि दलित का हर नुमाइंदा, हर हिमायतगार तो दलित नहीं है, हम भी हैं उसके, महिलाओं के भी हम हैं, मुसलमानों के भी हम हैं, चाहे हम ईसाई मर्द हों, हम सेक्युलर आदमी हैं, हम हर एक के हिमायतगार हैं। मगर जैसे मैंने जब मैं सतहत्तर का बात कर रहा था तो वही कहता कि जब नाक से ज़्यादा पानी ऊपर आ जाता है तब आदमी क्या सोचता है, तब पार्टी क्या सोचती है, और सबसे बड़ी बात तब वोटर क्या सोचता है। मैं आपको बताऊं, सतहत्तर में जब जनरल इलेक्शन हुआ था, इमरजेंसी बंद हुई थी, अभी इमरजेंसी कम हुई थी, मगर इंदिरा गांधी का रास्ता, इलेक्शन इंदिरा गांधी करा रही थी, मगर उस दिन लोग वोटिंग चेंबर के अंदर जाके वोट नहीं दे रहे थे, छुप के वोट नहीं दे रहे थे, खुलेआम सड़क पर पेपर लिया, स्टैंप लगाया, सबों को दिखाया और डाला। डर की नाम की चीज चली गई थी, क्योंकि उनको पता था कि आज नहीं किया हमने तो फिर सात साल सत्तर साल क्या कॉन्स्टिट्यूशन जला दी जाएगी, खत्म हो जाएगी। ऐसा मौका फिर हम सोच रहे हैं कि कल से लेके और दो सौ चौबीस के बीच में फिर वो मौका आ रहा है हमारे पास, और हमको फिर खुलेआम होकर वोट देना पड़ेगा।
जो लोग डॉक्टर John_Dayal को जानते हैं इनको उनको ये लगता है कि डॉक्टर John_Dayal सिर्फ अंग्रेजी ही बोलते हैं और इन्होंने अंग्रेजी पत्रकारिता में ही मतलब वक्त गुजारा है। लेकिन मुझे लग रहा है कि जितनी फसी हिंदुस्तानी या उर्दू आज John_Dayal साहब बोल रहे हैं और जिस तरह से मुहावरों का बेहतरीन इंतखाब कर रहे हैं यहाँ पे, मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। और मैं तो चाह रहा हूँ कि ये ये जो मजलिस है, ये जो गुफ्तगू है, यूं ही जारी रहे। लेकिन अब हमारे पास सिर्फ दस मिनट का ही वक्त है और थोड़ा वक्त की भी पाबंदी होती है। तो, तो मैं सर से ये पूछना चाहूंगा कि सर, जो महकूम तबके तबकात हैं, खासकर हमारे राम पुनियानी साहब दो दो दिन कबल हम लोगों से बात करने के लिए इसी फेसबुक लाइव में आए थे, तो उन्होंने कहा कि हम चार ग्रुप को, चार सोशल ग्रुप को हम आ, मतलब मान रहे हैं कि वो माइनॉरिटीज हैं और वो डिप्राइव्ड सेक्शंस हैं, जैसे कि दलित, आदिवासी, बैकवर्ड क्लासेस, मजदूर और आपका रिलीजियस माइनॉरिटीज। तो मैं चाह रहा हूं कि आप थोड़ा थोड़ा उनके हवाले से उनके क्या मसाइल है, उनको क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। मान लीजिए कोई हमारा दलित भाई आपकी बात सुन रहा है तो उनके उनको उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे, जो आजकल हाथरस केस के बाद जिस तरह से उनके अंदर में बेचैनी है और जिस तरह से उनको हर तरह से उनके लिए कोई सरकार कुछ काम नहीं कर रही है और बाबा साहब अंबेडकर के ऊपर माला और फूल चढ़ाने में सबसे आगे आगे रहती है और उनका उनका इस्तेमाल जो है मुसलमानों के खिलाफ करती है। तो इसमें दलित हमारे जो समुदाय हैं उनके इंसानी हुकूक और उनके लिए आपका क्या पैगाम है, जरा उनको आप बता दीजिए सर।
राम मेरे बहुत अजीज दोस्त हैं, उन्होंने चार तबके बताए, मैं एक पांचवा तबका इसमें जोड़ना मांगता हूँ। वो पढ़ा लिखा जो इन चारों समूहों में नहीं आ रहा है, वो पढ़ा लिखा ज़हीन तबका जो हिंदुस्तान के फ्यूचर के बारे में सोचता है, अपने बच्चों के बच्चों के जिंदगी के बारे में सोचता है, वो जानता है कि कोई भी बादशाह की एक राज की एक हद होती है, उसके बाद क्या होगा, क्योंकि जहर आज का बो दिया, पांच साल में बोया है, पचास साल लग जाएंगे उसको जमीन में से निकालने में। वो पांचवा तबका, और पहले उसी से सुना जाए, उसको बाकी चार तबकों के बारे में हमको बताना पड़ेगा। हिंदुस्तान के डॉक्टरों को, हिंदुस्तान के पी एच डीज को, हिंदुस्तान के सेक्युलर पढ़े लिखे लोगों को, प्रोफेसर्स को, डिप्लोमेट्स को बताना पड़ेगा हो क्या रहा है, हमारा दर्द क्या है, उनको समझाना पड़ेगा। वो सोच रहे हैं सब ठीक है, उनको जगाना पड़ेगा। ये मैं कह के बात करता हूँ चारों के ऊपर। दलित को हम कैसे समझाएंगे? बहुत अहम तबका है। दक्षिण का दलित, गुजरात राजस्थान का दलित, उत्तर भारत का पहाड़ों का दलित, बिहार का दलित, और नॉर्थ ईस्ट में दलित होता नहीं है। ये दलितों को किस तरीके से बांटा जा रहा है, एक तो राजनीति के अंदर, दूसरा इनको हर जगह इनको बताया जा रहा है कि तुम्हारा दुश्मन कौन है। उड़ीसा में दलित और ट्राइबल्स को आपस में लड़ाया गया है। उत्तर प्रदेश के कई भागों में दलित और मुसलमान को आपस में लड़ाया गया है। हमने चौरासी में भी देखा था किस तरीके से दलित को, जो खुद कटा हुआ था, उसको सिखों के खिलाफ लड़वा दिया। तो दलित को बताना पड़ेगा हमको कि आपके ऊपर मनु का जो अंकुश था वो कॉर्पोरेट राज में संत मनु, संत अदानी, संत अंबानी, ये जो नया मनुवाद आया है जिसके अंदर आप काउ स्लॉटर का बिल देखें तो चमड़े की पूरी जिंदगी खत्म हो गई है, उसका पूरा ट्रेड खत्म हो गया है। जो हमेशा प्रोटेक्शन जो था कानून का, कॉन्स्टिट्यूशन का दलितों के ऊपर, उसका किस तरह इरोजन किया गया है परमिशंस के ऊपर, पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर किस तरीके से खड़ा हो जाता है कि कोई खुद देना नहीं है। दलित को जब हम एक तरीके से थोड़ा सा मार्क्सिज्म का डोज देंगे, उसको एक इकोनॉमी के बारे में ज़्यादा समझाएंगे, तो उसके अंदर भी एक एक नया एकीकरण आएगा। ट्राइबल्स का मेरा ख्याल है आज की तारीख में सबसे ज़हीन दिमाग है, क्योंकि उनको खोना है, उनके वो अपने चोर को जिसने सेंध लगाई है बड़े साफ देख पा रहे हैं। उनके पहाड़, उनके जंगल, उनका पानी, उनकी खाने किस तरीके से झंझोड़ ली जा रही है, उनकी आंखों के सामने हो रहा है।
कल आप उनकी बेटियों को उठाया जा रहा है, उनको फिर आप धर्म के नाम पे बांटा जाता है, आप ईसाई हैं, आप सरना हैं, आप दलित, आपको छीनना मांगते हैं। उनको मेरा कहना है सबसे इजी यूनिटी है। और ये आप सोच सकते हैं कि बंगाल के चौबीस परगना से लेके गुजरात के भी भीलांचल तक ये बड़ा बेल्ट है जो जिसने बहुत चीजें देखी हैं अपनी आंखों से और बहुत बड़े बड़े पॉलिटिकल फोर्स को रोका है। वहां पर बहुत आसानी से मेरा कहना है नई जागृति आ सकती है। दक्षिण भारत, द्रविड़ देश, जिनके ऊपर हिंदी के ऊपर एक इशू है, वहाँ पे बहुत बड़ा तबका ओ बी सी और दलित है। वो शायद उत्तर भारत के दलित के जो उनके अंदर जो एक एक तरीके से जो टचस्टोन है वो दक्षिण में तो नहीं है, मगर कास्टिज्म दक्षिण में उत्तर से कम नहीं है, बिहार से कम, तमिलनाडु कुछ और आंध्रा कतई नहीं है। वहाँ का दलित भी बड़ा सताया जाता है बड़े लोगों से, ऊंची जात से, अपने आप को जो ऊंची जात कहते हैं, मैं वो चीज़ में विश्वास नहीं करता। दलित और ट्राइबल की एकता वर्किंग क्लास के साथ, लैंडलेस लेबर के साथ, लोअर पेजेंट्री के साथ बहुत बड़ा फोर्स है, बहुत बड़ा फोर्स है। और इसको अगर इंटेलेक्चुअल लीडरशिप मिल जाती है इसी के अंदर, और गुजरात ने बता दिया, आंध्र ने बता दिया कि इसके अंदर बहुत पी एच डी तो है ही है, एक डेप्थ है इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी की, डेप्थ जो सिर्फ डिग्री से नहीं नापी जा सकती है, वो उनके अंदर भी जागृति है। मेरा ख्याल है, मैं इस उम्र में आ गया हूँ, सत्तर के बहुत पार हूँ मैं, कि मायूस तो होता हूँ मगर बहुत मायूस नहीं होता मैं, क्योंकि इतने मैंने पिछले पचास साल में अपनी आंखों के सामने देखा है कि जब हम सोच रहे थे कि ट्रक तो रुकने वाला नहीं है, देखा कि उसका पंचर हो गया, ट्रक उलट गया, बड़े बड़े पॉलिटिकल फोर्सेस उलट जाते हैं। ये मेरा ख्याल है समय भी बड़ा बलवान है, मगर किस तरीके से कोalition ऑफ पीपल बन जाता है ये ज़्यादा आसान हो जाता है कोalition ऑफ पार्टीज बनने के। और फिर नीचे से एक आवाज़ आती है जिसे
आपकी आवाज आपकी आपकी आवाज दब गई, आपकी आवाज, आप म्यूट हो गए, म्यूट म्यूट।
ये मेरा ख्याल है देश, ये देश के बारे में भी कह सकते हैं, हमको कोई बाहर वाला म्यूट नहीं कर सकता, म्यूट होते हैं हम अपनी गलती से।
जी जी, आपकी आवाज दब गई।
<laughs> मैं कह रहा था कि दलित, मजदूर, ट्राइबल एकता बहुत बड़ी एकता है और इससे बंगाल के संताल परगना से लेके गुजरात, राजस्थान के भीलवाड़ा तक एक बहुत बड़ा तबका जो नॉर्थ और साउथ को भी डिवाइड करता है, बीच में बफर है, बनता है, बहुत पावरफुल है। इसी तरीके से दक्षिण में लैंग्वेज को लेके, एथनिसिटी को लेके, एक माहौल जो बनता है, ये बड़ा मार्मिक चीज़ है और इसमें बहुत फोर्स है। और मैं आप जब मैं म्यूट हुआ मैं कह रहा था कि अंदरूनी जो हमारी एकता है, लोगों की एकता, जो कारगर एकता है, वो लीडरशिप को कंपेल कर देगी इकट्ठा आने के लिए। और ये मैंने एक से ज़्यादा बारी पिछले पचास साल में देखा, और जो मेरे से बुजुर्ग पत्रकार हैं उन्होंने सत्तर साल में देखा है कि जब ज़मीन से उफान आता है तो बड़े बड़े नेता मजबूर हो जाते हैं इसको जुबान देने के लिए, इसको कार्यान्वित करने के लिए, इसको एक पॉलिटिकल शेप देने के लिए, इसको एक फॉर्मलाइज करने के लिए। और मेरा ख्याल है यही हमारी होप भी है, उम्मीद भी है, दुआ भी है, कोशिश भी है और हरकत भी है।
सर, आप आपने आप कुछ हमारे मुस्लिम माइनॉरिटीज के बारे में या क्रिश्चियन माइनॉरिटी के बारे में कुछ आपको आपने कुछ नहीं बताया, कुछ वो वो, वो लोग भी कुछ जानना चाहते हैं आपने जी, उन उन उन, उन उनके दर्द को बयान कीजिए।
उनके दर्द को मैं क्या बयां करूं। मैंने हर्ष मंदर के साथ कारवां मोहब्बत में हर घर पे गया जहां पे लिंच मॉब्स ने गौरक्षा के मातहत जवान लोगों का खून किया। मैंने उन विधवाओं के, उन बुजुर्ग बापों के जो मेरी उम्र और मेरे से बड़े थे, आंखों में देखा, हाथ अपने हाथों में लेके उनका कांपता हुआ शरीर को महसूस किया है। और देखा क्या है कि खूनखार को, खूनी को पकड़ने के बजाय उन्हीं के भाई के ऊपर, उन्हीं के पिता के ऊपर केस कर दिया गया है। ईसाई अपने घर में दुआ नहीं मांग पा रहा है। पांच ईसाई जमा हो जाते हैं, गुंडे आ जाते हैं आर एस एस के, अपने साथ लोकल पत्रकार को लाते हैं, पुलिस उनके साथ उनको प्रोटेक्ट करने आती है। छत्तीसगढ़ में आपने देखा, झारखंड में आपने देखा, उत्तर प्रदेश में कई बार देखा, कानून आ रहे हैं तो, मगर सताव तो बहुत हद तक है। सारे कानून, इस्लामोफोबिया की तो हद हो गई है। पहले गुजरात में कहते थे आज ईसाई कल कसाई, और उसको रोटेशन करते थे। आज ईसाई को मारेंगे भीलवाड़ा में, कल मुसलमानों को मारेंगे अहमदनगर में, अहमदाबाद में, परसों फिर ईसाई को मारेंगे बड़ौदा में। ये जो था इसमें मेरा ख्याल हम लोग सब कट चुके हैं, लहू लहू हो चुके हैं। हमने देखा है कि हमारे खुद के लोग हमको प्रोटेक्ट नहीं पा रहे। प्रोटेक्शन आया है तो वामपंथी लोगों से आया है, एजुकेशन एजुकेटेड लोगों से आया है, आप जैसे लोगों से आया है जिन्होंने हमारी आवाज़ बढ़ाई है। हमको अगर कहीं रोशनी की चिंगारी है तो अपनी जैसी पार्टी से नहीं है, हमको ओवैसी से, ओवैसी हमको नहीं बचा पाएगा। ओवैसी हैदराबाद के आगे हमारा क्या कर पाएगा।
हमको सेक्युलर समाज से ही हमारी विनती रहती है। कॉन्स्टिट्यूशन जो डिफेंड करेगा वही हमको डिफेंड कर पाएगा, ये हमारी बात रहती है। और मैं एक तभी कहता हूँ कि मैंने कभी भी किसी ईसाई पार्टी की हिमायत नहीं की है, कभी नहीं कहा कि हम अपनी पार्टी खड़ी करें, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आपकी कितनी कुव्वत रहेगी। जहाँ पे आपकी पॉकेट्स है वहीं पे तो जीत पाएंगे आप, म्यूनसिपैलिटी की सीट नहीं जीत पाएंगे आप। ओवैसी इस बार जीत गए हैं, मगर बाकी लोगों की वजह से भी एक तरीके से कहा जा सकता है, वोट काट के भी शायद मोदी ने मदद भी कर दी हो, मैं कह नहीं सकता। मगर जमहूरियत के अंदर आपका रोल बहुत सीमित हो जाता है। और यहाँ पे एक और भी बात है, आप जानते हैं पार्लियामेंट के अंदर कानूनी तौर पर पंद्रह परसेंट दलित है, है ना, पंद्रह परसेंट दलित है, पिचासी दलित है लोकसभा में, सिर्फ पिचासी, इतना बड़ा, मगर तब भी मूक है, तब भी साइलेंस्ड है, तब भी म्यूट कर दिए गए। क्यों? पार्टी विप से लालच दे के क्यों? ये हमको देखना है कि क्यों इतनी तादाद में आने के बाद भी, पंद्रह परसेंट कानूनी तौर पर आने के बाद भी दलित के उसमें जोश नहीं आ पा रहा है, कुछ कर नहीं पा रहा है, मजबूर हो जा रहा है मोदी के सामने, अमित शाह के सामने, क्यों नहीं खड़ा हो जाता है? यहाँ से जो कलेक्टिव लेसन्स हैं कि हमको सबों के साथ चलना है। अगर दलित लॉबी सेक्युलर लॉबी के साथ वोट करती है बिना पार्टी अंकुश के, तो कमाल हो जाएगा, पिचासी वोट तो ऐसे बढ़ गए। ये कलेक्टिवली पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस लानी पड़ेगी। और आप जैसे लोगों का जवान जो आप हैं, सफेद दाढ़ी वाले नहीं, काली दाढ़ी वाले, किस तरीके से हम लोगों को सिखा पाएंगे, एजुकेट कर पाएंगे, गैल्वेनाइज कर पाएंगे, ऑर्गेनाइज कर पाएंगे। आप कह सकते हैं आ, क्या आजकल वर्ड आता है मुसलमानों के खिलाफ, रेडिकलाइज कर पाएंगे अच्छे तरीके से। रेडिकल होना कोई बुरी चीज नहीं है, रेडिकल ह्यूमनिज्म अच्छी चीज थी भैया। कम्युनल का भी अच्छा वर्ड था, कम्युनल का अर्थ था इकट्ठे बैठ के खाना। रेडिकल भी अच्छी चीज हो जाती है अगर हम कलेक्टिवली, उफान आएगा उसको कोई रोक नहीं पाएगा।
एक एक घंटा पूरा हो चुका है और जैसा आपने देखा कि John_Dayal साहब के पास मालूमात, तजर्बात की कोई कमी नहीं है। पिछले पचास सालों से न सिर्फ ये लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बल्कि हर जगह पे जहाँ पे मजलूम लोगों को, जहाँ पे गरीब लोगों को सताया जाता है, वहां पहुंचते हैं और अपनी पूरी कुव्वत और ताकत के साथ इनसे जो बन पाता है वो करते हैं। और इनकी सियासत में कोई धर्म, कोई जात, कोई मजहब का फर्क नहीं होता है। मैं तो कहूंगा सर कि आपको लोग अंग्रेजी हल्के में समझते थे कि आप अंग्रेजी ही ज्यादा जानते हैं, लेकिन इस वीडियो को भी बहुत सारे लोग जब देखेंगे तो आ, हिंदुस्तानी और उर्दू कितना बेहतर जानते हैं, उनको इस बात का भी एहसास होगा। और मैं आपको फिर किसी न किसी मौके से जल्द फिर बहुत सारी बातें मीडिया के हवाले से बात नहीं हो पाई, इसके अलावा और सारे जो अथॉरिटेरियनिज्म पहले के दौर में था और अभी के दौर में था, किस तरह का अथॉरिटेरियनिज्म आज के दौर में, इस पर भी बात नहीं हो पाई। लेकिन अगर सारी चीजों को हम समेटने की कोशिश करेंगे तो प्याले से जो होता है, जो शरबत होता है वो, वो निकल जाता है, वो वो जाया हो जाता है। तो मेरी तो आप आप आपसे यही गुजारिश है कि आप अपने इस अनुभव को आप एक ऑटोबायोग्राफी के तौर पे अगर इसके बारे में भी अगर आप सोचे कि इस तरह चीजों को उसको जमा की जाए, इस तरह को कलमबंद किया जाए, जो कि आने वाली जो जनरेशन है वो सीख सके कि क्या हमारे बाप दादाओं ने, हमारे पहले के सियासतदानों ने, हमारा मुल्क ने क्या अच्छा किया, क्या बुरा किया। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। ये चीज हम जो एक कारवां है, कम से कम आपने जो शुरुआत की थी कि बोलने की आजादी नहीं है, बोलने से डर लग रहा है, तो हम लोग कम से कम जो भी हमारे पास महदूद वसाइल है उसी में हम बोलने की कोशिश कर रहे हैं। और आपने आया, मेरी हौसला अफजाई की और अपने तजर्बात को हम लोगों के साथ साझा किया, इसके लिए मैं अपनी तरफ से और अपने तमाम दोस्तों की तरफ से और जितने लोग भी यहाँ पे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं सबकी तरफ से सर दिल की गहराई से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। Thank you sir.
शुक्रिया, खुदा हाफिज़।